किसी फीचर में इशू आ रहा हो। पर अगर कोई फीचर मिसिंग है तो प्रतीक जी मैं बहुत बहुत माफ़ी चाहूँगी, मैं इसको यहाँ से एस्केलेट भी नहीं कर पाऊँगी।
अब मुझे बताइए यहाँ से मैं बैक कैसे जाऊँ? यहाँ से मैं राइट स्वाइप करके भी बैक नहीं जा पा रहा हूँ, नीचे करके भी ये रिफ्रेश हो रहा है खाली। ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी हम बात करने वाले हैं iPhone 13 Pro Max के बारे में। आप सभी जानते हैं कि करीब पाँच महीने पहले मैंने इसे लिया था, यूज़ करते हुए लगभग पाँच महीने पूरे हो गए हैं। साढ़े तीन वर्षों तक मैं वन प्लस सिक्स यूज़ कर रहा था अपना। तो जब इसमें कई सारे प्रॉब्लम्स आने लग गए, स्क्रीन पर भी कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह आ रहे थे, लाइंस वगैरह आ गई थी, तो मुझे शिफ्ट करना था, कोई अपग्रेड करना था थोड़ा सा फ़ोन। अभी मैं अपने वीडियोस बनाना, एडिट करना, अपलोड करना, शूट करना, सब कुछ सब कुछ काम मैं अपने स्मार्टफोन से ही करता हूँ। लैपटॉप को मैं हाथ भी नहीं लगाता, कई कई महीने भर तक भी मैं कभी हाथ नहीं लगाता लैपटॉप को। आ, तो सब कुछ एक ही चीज़ से मुझे <clears throat> करना पसंद है, इस कारण से थोड़ा सा एक कोई फ्लैगशिप फ़ोन में लेना चाह रहा था। सबसे पहले मैंने सैमसंग का एस ट्वेंटी वन प्लस लिया था, भाई उसमें कई सारे मुझे प्रॉब्लम्स आए, मैं रिप्लेस करवाना चाह रहा था पर कुछ हुआ नहीं। आखिरकार फ्रस्ट्रेट होकर, परेशान होकर वो मुझे बेचना पड़ा। और उसके बाद मैं करीब डेढ़ दो महीनों तक <clears throat> मैं फ़ोन लेने से पहले वीडियोस देख रहा था, भारत के टेक यूट्यूबर्स के, कुछ बाहर, भारत के बाहर के भी टेक यूट्यूबर्स के, बस वीडियोस देखते जा रहा था कि भाई मैं कौन सा फ़ोन लूँ, क्योंकि लेने के बाद मैं कम से कम तीन साढ़े तीन वर्ष में दूसरी कोई चीज़ नहीं लेना चाह रहा था। बस शांति से मैं शांति से यूज़ कर पाऊँ, एक यूज़र फ्रेंडली Experience मुझे चाहिए था। तो बहुत मैंने वीडियोस देखे टेक यूट्यूबर्स के। <laughs> भारत के टेक यूट्यूबर्स की बात करूँ तो भाई उन्हें तो कोई चीज़ ख़राब लगती नहीं है। कोई भी फ़ोन आ जाए, कोई भी फ़ोन आ जाए, दोस्तों ये ऐसा है, दोस्तों ये इतना बढ़िया, दोस्तों इसमें ये बढ़, भाई कुछ तो नेगेटिव बोल दो यार किसी चीज़ के बारे में। चलिए छोड़िए, मैं उन पर कुछ बोलना नहीं चाहूँगा, पर जितने भी मैंने टेक यूट्यूबर्स के वीडियोस देखे, मैंने यही देखा है कि भाई दोस्तों ये बढ़िया, दोस्तों ये बढ़िया, दोस्तों इसमें ये बढ़िया है। पर चलिए उन्हीं सब बातों में फंस कर मैंने आखिरकार फिर सोचा iPhone 13 Pro Max लेने के बारे में। मैंने एक कुछ जो कुछ भी मैंने जानकारी इकट्ठा की, टेक यूट्यूबर्स के वीडियोस देखे, एक बार लाइव आकर मैंने पूछा भी था, तो एक तो सैमसंग के बारे में और दूसरा iPhone के बारे में ज़्यादातर सजेशंस मुझे आए थे। चाइनीज़ फ़ोन मुझे वैसे भी लेने नहीं थे, वन प्लस मुझे दोबारा यूज़ करना नहीं था, उससे कुछ अपग्रेड करना था मुझे। सैमसंग ने मुझे इतना परेशान कर दिया एस ट्वेंटी वन प्लस ने, तो बचा एक ही ऑप्शन था iPhone. स्मार्टफोन मार्केट में मैंने पहले भी कहा था कि भाई भारत में अभी, मतलब भारत में पूरी आप सब जगह देख लीजिए, सोनी बना नहीं रहा भारत में, कोई उनका ला नहीं रहा, एरिक्सन का कोई मॉडल आ नहीं रहा, उसके बाद आसूस हो, मोटोरोला के कुछ आ रहे हैं पर पता नहीं मतलब आ, कुछ खास वैसे जितने चाइनीज़ ब्रांड्स जिस प्रकार से वो प्रमोट वगैरह करते हैं अपने नए प्रोडक्ट्स को, वैसा कुछ उनका दिख भी नहीं रहा। लेनोवो का भी कुछ ठिकाना नहीं है। तो ले देकर बस अगर आपको कुछ अच्छा अपग्रेड करना हो, रिलायबल अगर कोई ऐसा लग रहा हो तो बस एक ही नाम सामने आता है एप्पल का सैमसंग के बाद में। और मैंने इतना जो कुछ टेक यूट्यूबर्स के या जितने भी मैंने वीडियोस देखे ना iPhone के बारे में, सबका एक ही, सबकी एक ही बात, सबका एक ही बात कहना था कि भाई अगर आपको प्रोडक्टिविटी चाहिए, हुँ? अगर आप सोशल मीडिया पर कोई यूट्यूबर वगैरह हो, इन्फ्लुएंसर मतलब कुछ आप काम कर रहे हो सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, तो भाई एप्पल से बढ़िया चीज़ तो आपके लिए हो ही नहीं सकती। प्रोडक्टिविटी के लिए एप्पल से बढ़िया चीज़ हो ही नहीं सकती, हो ही नहीं सकती, हो ही नहीं सकती। इतना मैंने सुन लिया कि सुन सुनकर आखिर मैं भी ये पूरा इनका जो माया जाल है ना, ये मीडिया मैनेजमेंट है, ये क्या है मैं नहीं जानता भाई, मैं आखिर फंस गया इस चीज़ में, ये मैंने ले लिया। मैंने इससे पहले भी आप सबको बताया हुआ है और मैं इस केवल आप सबको ही नहीं, मैं जिनसे भी मिला हूँ आज तक, हाँ, हमेशा मैं एक बात सबसे कहता था कि भाई कोई मुझे फोकट में फ्री में भी iPhone दे देना, मैं नहीं यूज़ करने वाला हूँ कभी। मैं वर्षों से ये बात कहते आ रहा था। सबसे पहला <laughs> मेरा पाला इससे जब पड़ा था ना, एप्पल किसी, एप्पल के किसी प्रोडक्ट से, वो करीब 12 वर्ष पहले पड़ा था, शायद 2010 में, 10 या 11 मुझे पक्का याद नहीं, पर 10-11 में ऐसे कुछ मेरा सबसे पहले इस एप्पल के मैकबुक था या आईपैड, मुझे पक्का याद नहीं, देखिए अभी ग्यारह बारह वर्ष हो गए हैं, पर हाँ एप्पल के किसी प्रोडक्ट से मेरा पाला पड़ा था, किसी के पास में था वो, तो मुझे पता चला भाई इसमें फ़ाइल ट्रांसफ़र वगैरह करने का कोई सिस्टम ही नहीं है, फ़ाइल वगैरह ले दे नहीं सकते हैं, इतने सारे प्रॉब्लम्स है। मैंने उसका यूज़र इंटरफेस पूरा देखा, अ, मैं तो भाई विंडोज़ यूज़ करते आ रहा था, विंडोज़ 98 से मैं यूज़ करते आ रहा हूँ, नाइन्टी एट, फिर उसके बाद में 2000, XP वगैरह सब मैं उस समय वही यूज़ करते आ रहा था। और फिर अचानक से मैंने वो इसका इंटरफेस देखा, भाई ये क्या है मतलब। <laughs> वो देखकर ही तभी मेरे मन में ये बात पक्की बैठ गई थी कि भाई जीवन में कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई फ्री में भी दे देना, एप्पल का प्रोडक्ट कभी यूज़ नहीं करूँगा मैं। मतलब अपने पैसे दो, दो तीन गुना ज़्यादा पैसे दो, चार गुना क्या पाँच गुना ज़्यादा पैसे दो, और फिर ऊपर से ये, ये सब करने के बाद में खुद फ्रस्ट्रेट हो जाओ, खुद परेशान हो जाओ, ये मेरे मन में था। पर फिर भी देखिए मैं फंस गया, मैंने ये चीज़ ले ली क्योंकि ये सब टेक यूट्यूबर्स के बातें सुन सुन करना, उन्होंने कहा कि भाई प्रोडक्टिविटी चाहिए तो एप्पल iPhone से बढ़िया कुछ चीज़ है ही नहीं, इससे आप सब कर सकते हो। मतलब ये पूरी तरीके से एक डी एस एल आर, मतलब उससे उस, उस क्वालिटी के वीडियोज़ आते हैं और ये और वो और पता नहीं क्या क्या बातें मैंने सुन ली, और वो सुनकर मैं फंस गया। मैं सच कहता हूँ, मैं फंस गया दोस्तों। मेरे इतने मतलब मैं कोई, मेरे पास कुछ इतने पैसे हैं और इस कारण से मैंने ये चीज़ ली, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं कोई एक ऐसी चीज़ लेना चाह रहा था जिससे मुझे मेरे मन को शांति मिले, शांति से मैं कोई चीज़ यूज़ कर सकूँ। मुझे डी एस एल आर अलग से लेना नहीं था। अगर सोचिए मुझे डी एस एल आर पर मैं साठ सत्तर हज़ार अलग से खर्च करूँ, कैनन का वो जो मार्क टू वगैरह जो भी आता है, ज़्यादातर यूट्यूबर यूज़ करते हैं, या फिर सोनी का भी अभी जी वी वन आया हुआ है, जी ई वी वन या जो भी है, तो वो भी साठ सत्तर हज़ार का ही आता है। उस पर साठ मैंने सोचा अभी वन प्लस सिक्स मेरा प्रॉब्लम दे रहा है, अगर मुझे इससे अपग्रेड करना हो, कोई फ्लैगशिप फ़ोन लेना हो तो तीस चालीस हज़ार तो खर्च करने ही होंगे, पचास हज़ार का फ्लैगशिप ज़्यादा ही अच्छा लेना हो तो उस पर मैं चालीस पचास हज़ार खर्च करूँ, डी एस एल आर पर मैं साठ सत्तर हज़ार खर्च करूँ, क्यों फिर मैं इतना सारा अलग से, तो एक ही चीज़ में कोई चाह रहा था स्मार्टफोन, उससे ही मेरे सारे काम हो जाए। और इस कारण से मैंने अपनी इच्छाओं को मतलब मेरे मन में जो बात थी ना एप्पल यूज़ करना ही नहीं है मुझे, वो सब कुछ मैंने साइड में रखकर ये चीज़ ले ली। मुझे पता था इसमें बैक जाने का या जिसे नेविगेशन वगैरह कहते हैं उसका बहुत प्रॉब्लम है, फाइल मैनेजर का प्रॉब्लम है और फाइल ट्रांसफ़र करने का प्रॉब्लम है और बहुत सारी थी। पर मैंने सोचा चलो मुझे फाइल ट्रांसफ़र करने का झंझट रखना ही नहीं है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला वेरिएंट में ले लूँगा सीधे। इसलिए मैंने टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला वेरिएंट लिया कि मुझे फाइल्स वगैरह ट्रांसफ़र करने का झंझट चाहिए ही नहीं है, चलो इसी में सारे फाइल्स वगैरह स्टोर हो जाएंगे, बाकी बैक जाने का तो देख लेंगे। अभी इतने सारे लोग यूज़ कर रहे हैं iPhone, वो जा रहे हैं, वो इधर से उधर जा सकते हैं, ऐप में बैक वगैरह जा सकते हैं, तो मैं भी सीख जाऊँगा, ऐसा मुझे लगा था। पर भाई भाई मैंने बहुत गलत सोच लिया था। ये जो बैक जाने का मैं बता रहा हूँ ना आपको नेविगेशन का, इससे घटिया, इससे घटिया यूज़र इंटरफेस मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा। मतलब ये <laughs> ये बात मैंने पिछली बार भी इस पर जब मैंने बताया था ना, वीडियो बनाया था, ये मैंने लिया है, ये मैंने तब भी कहा था उस वीडियो में। तो कुछ एप्पल के यूज़र्स ने कहा कि भाई क्या सीधे बस ऐसे राइट स्वाइप करना है, बस राइट स्वाइप करना है, बस राइट, कितनी जगह पर राइट स्वाइप चलता है मुझे आप बताइए। हाँ, दस परसेंट जगह पर भी ढंग से राइट स्वाइप चलता है। हर जगह पर अलग तरीके से नेविगेट करना है। मैं आपको पूरा वीडियो शूट करके दिखाऊंगा, मैं ये दिखाऊंगा आपको क्या प्रॉब्लम है इसका पूरा नेविगेशन का। हर ऐप में इनका अलग से झंझट है। चलो ये छोड़, ये, ये बैक जाने का तो हुआ ही, इसका पूरा जो यूज़र इंटरफेस है या अलग-अलग ऐप में भी चलो ज़्यादा कुछ डिफरेंसेस नहीं है, प्ले स्टोर हो या इसका एप्पल का अलग जो ऐप का स्टोर है, ऐप स्टोर, ज़्यादातर जो फ्री के ऐप्स होते हैं वो तो फ्री में अवेलेबल हो ही जाते हैं, पर काफ़ी सारी छोटी मोटी कुछ ऐसे थोड़े से चेंजेस मुझे देखने को मिले हैं। जैसे कि किने मास्टर में Android में यूज़ करता था, काइन मास्टर है, किने मास्टर जो भी कहते हैं, Android में यूज़ करता था। उसके बाद में जब एप्पल पर मैंने शिफ्ट किया, सबसे पहली बात तो मुझे अलग से सब्सक्रिप्शन लेना पड़ा। मैंने पहले Android पर लिया हुआ था सब्सक्रिप्शन, साल भर का लिया हुआ था। एप्पल लिया मैंने तो उसमें वो सब्सक्रिप्शन काम ही नहीं कर रहा था। मैंने रिस्टोर करने का काफ़ी प्रयास किया, मैं अपना पूरा, मैंने ईमेल आईडी डाला जीमेल का, सब कुछ करके देखा, वो नहीं हो रहा था। मैंने मेल भी किया कि काइन मास्टर की टीम को, दो दिनों तक तो रिप्लाई नहीं आया। अब भाई मेरा काम ही यूट्यूब का है तो मैं इतने दिन तक थोड़ी ना वेट कर सकता था उनके रिप्लाई का। मैंने आखिरकार अलग से सब्सक्रिप्शन ले लिया इस ऐप स्टोर पर जाकर काइन मास्टर का। तो ये एक अलग से मेरा खर्चा बढ़ गया। ऊपर से काइन मास्टर का जो यूज़र इंटरफेस है Android में और इसमें काफ़ी सारे थोड़े छोटे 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 ऐसे प्रॉब्लम्स डिफरेंसेस है, फ़र्क है, जो काफ़ी छोटे छोटे लगते हैं, पर जब हम यूज़ करते हैं ना तो बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं। मुझे एक नहीं पसंद आया कुल मिलाकर। ऐसे दूसरे भी जो ऐप्स है, काइनमास्टर ही नहीं, छोटे मोटे ज़्यादा कुछ डिफरेंसेस आपको लगेगा नहीं, पर नहीं, वो यूज़र फ्रेंडली मुझे नहीं लगा एप्पल का। मुझे कुल मिलाकर हर बार ही जब मैं ये चीज़ ये हाथ में लेता हूँ ना, मैं तो इसे कचरा ही कहता हूँ अपने मन में इसे। जब भी मैं हाथ में लेता हूँ, एक ही बात मेरे मन में आती है कि भाई एप्पल की टीम में ना जो भी इसे डेवलप करते हैं, इनके ओएस को या यूज़र इंटरफेस को जो भी है, वहाँ कुछ बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड लोग बैठे हुए हैं और वो फ्रस्ट्रेटेड लोग अपना फ्रस्ट्रेशन एप्पल के यूज़र्स पर निकालते हैं कि भाई हम इन लोगों को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा टॉर्चर कर सकते हैं, हाँ? कैसे घटिया से घटिया user Experience हम इनको दे सकते हैं। बस ये सोचकर ही उन्होंने इसके इसके यूज़र इंटरफेस को डेवलप किया है। मैंने जब प्रोग्रामिंग सीखी थी, देखिए ज़्यादा कठिन तो नहीं, पर विजुअल फॉक्स प्रो की ही मैंने प्रोग्रामिंग सीखी हुई है, मैं आप सबको भी पता है। तब जिन्होंने मुझे सिखाया था, एक बात मुझे बताई थी कि भाई जब हम प्रोग्राम, कोई ऐप, कोई कोई भी चीज़ हम डेवलप करते हैं ना, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कस्टमर सेटिस्फैक्शन। जो यूज़र होता है ना, उसको यूज़र फ्रेंडली हो वो चीज़, जहाँ पर दस क्लिक से काम होता है वहाँ पर चार क्लिक से काम हो जाए, पाँच क्लिक से काम हो जाए। मतलब जो माउस की क्लिक की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ दस क्लिक करनी पड़ रही है ना किसी यूज़र को वो ऐप यूज़ करते समय या हमारा प्रोग्राम यूज़ करते समय, तो उसकी जगह उसका चार पाँच क्लिक में काम हो जाए। फास्ट कैसे दे सकते हैं हम, कम से कम उसको प्रॉब्लम्स आए, यूज़र फ्रेंडली कैसे हो ऐप, वो, वो एक डेवलपर का काम होता है ना सबसे महत्वपूर्ण। इसे डेवलप करने वालों ने इससे एकदम उल्टा माइंडसेट रख के इसे डेवलप किया है कि भाई हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने यूज़र्स को टॉर्चर कैसे कर सकते हैं, उनको घटिया से घटिया Experience कैसे दे सकते हैं, ऐसे सीधे खाने की बजाय ऐसे घुमाकर हम उनको कैसे खिला सकते हैं, ये सोचकर इन्होंने इसे डेवलप किया है। ये एक, एक लाइन में अगर मैं iPhone का Review करूँ ना, तो आप जो ऐसे खा रहे हैं ना Android में, वो आपको ज़बरदस्ती झक मार के ऐसे तो हाथ भी नहीं जा रहा मेरा, ऐसे आपको खाना पड़ेगा। बस वही सोचकर इन्होंने इसे डेवलप किया है। आपका कुछ काम रुकेगा नहीं, पर ये इतना टॉर्चर करेगा ना आपको, इतना टॉर्चर करेगा, सहन शक्ति के परे भाई, मेरे तो ये सहन शक्ति के परे ये बात। कोई अगर मतलब ये कहे कि भाई हम दो एक महीनों तक यूज़ करने के बाद में शायद यूज़र फ्रेंडली हो जाते हैं, भाई मैं नहीं हो पाया। पाँच महीने तक मैंने इसे यूज़ किया है, पर मैं अभी तक इसके साथ में मैं नहीं जम पाया मेरा, और मैं इसको जमाना भी नहीं चाहता। अभी मेरा पैसे का प्रॉब्लम है, नहीं तो भाई इसको अभी अभी तक तो मैंने कचरे में फेंक दिया होता, बेच दिया होता इसे मैंने, और दूसरा कोई चीज़ मैं लेने वाला हूँ। जब भी मेरा जैसे भी एडजस्ट होगा ना, इससे सबसे पहले मैं अपना पीछा छुड़वाने वाला हूँ। इतना टॉर्चर लाइफ में मैंने कभी नहीं झेला यार। और सबसे बड़ी बात बताएं, मैंने मैं आपको बताया, मैंने यूट्यूब के लिए लिया, वीडियोस अपलोड करने के लिए लिया, बनाने के लिए, शूट करने के लिए, एडिट करने के लिए। सबसे पहला प्रॉब्लम तो किने मास्टर का, मैंने काइन मास्टर का बताया कि वो सब्सक्रिप्शन अलग से लेना पड़ा, उसका इंटरफेस भी कुछ थोड़ा बहुत कुछ बातें वो नहीं मुझे पसंद आई। उसके बाद मैं वीडियो अपलोड करना, मैं अपने Android पर सीधे क्रोम ओपन करता था, क्रोम पर मैं क्रिएटर स्टूडियो ओपन करता था यूट्यूब का, वहाँ से वीडियो अपलोड करता था।
लैपटॉप में यूज़ ही नहीं करता। उससे होता क्या है कि जब हम अपलोड करते हैं तो मोनेटाइजेशन ऑन करने के बाद में वो कुछ टिक मार्क्स करने होते हैं, एक सबमिट करना होता है फॉर्म उनका कि इसमें आ, कुछ मोनेटाइज मोनेटाइज कर रहे हैं आप इस वीडियो को तो कुछ प्रॉब्लमेटिक कंटेंट वगैरह तो नहीं है। वो अलग अलग टिक मार्क्स वगैरह करने होते हैं, कुछ सेक्सुअल कंटेंट तो नहीं है, कुछ इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज वगैरह तो नहीं है। तो इसी कारण से मैं Android पर सीधे क्रोम ओपन करता था, वहाँ से क्रिएटर स्टूडियो ओपन करके क्रोम में वहाँ से वीडियो अपलोड करता था। इसमें मैंने ये लिया iPhone, हाँ iPhone लिया मैंने। सारे प्रॉब्लम्स बाकी के छोड़ दीजिए, बैक जाना वगैरह वगैरह से मेरा सिंपल काम है भाई, मुझे वीडियो अपलोड करना है। मैंने सफारी ओपन किया, क्रोम ओपन किया इसी iPhone 13 Pro Max में। इसके ब्राउज़र से, चाहे कोई भी ब्राउज़र आप इसमें यूज़ करिए, ब्राउज़र से वीडियो अपलोड होते ही नहीं है, नहीं होते, सीरियसली नहीं होते। महीने भर तक मैं माथा पच्ची कर रहा था इनकी टीम के साथ, एप्पल की कस्टमर केयर पर कॉल कर करके कर करके परेशान। 40-40 मिनट तक मैंने कॉल किए इनको, 40-40 मिनट तक, उससे भी ज़्यादा बड़े बड़े कॉल। मैं उनको बता रहा हूँ प्रॉब्लम, वो भी समझ रहे थे, कुछ लोग समझ रहे थे, अलग अलग टीम के साथ अलग अलग हर बार एक्सप्लेन वगैरह करना, काफ़ी प्रॉब्लम्स हुए मुझे। चलो कुछ लोग समझ भी रहे थे, पर उन्होंने सीधे साफ कह दिया, हाथ खड़े कर दिए कि भाई नहीं, ब्राउज़र से आप नहीं ओपन अपलोड कर सकते वीडियो, आप यूट्यूब ऐप से ओपन अपलोड करिए। अब यूट्यूब ऐप से जब हम अपलोड करते हैं तो वो मोनेटाइजेशन का मैंने जो आपको फॉर्म वगैरह बताया ना, वो ओपन नहीं होता है। हालांकि बाद में मैंने थोड़ा सा इस पर कुछ सोल्यूशन निकाल लिया। मैं अभी यूट्यूब से ओपन करता अपलोड करता हूँ वीडियो, और फिर क्रोम में जाकर या सफारी में जाकर इसके क्रिएटर स्टूडियो को ओपन करता हूँ, और फिर वहाँ एडिट में जाकर फिर वो मोनेटाइजेशन वाला फॉर्म में वहाँ पर फिलअप करता हूँ मोनेटाइजेशन ऑन करने के बाद। तो पहले यूट्यूब ऐप से वीडियो अपलोड करो, फिर क्रोम पर जाओ या किसी ब्राउज़र सफारी पर जाओ, फिर वहाँ ओपन करो। जो एक जगह पर मेरा शांति से काम हो रहा था ना, क्रोम ओपन कर क्रोम ओपन करने के बाद Android में, वो यहाँ नहीं हो रहा है। अब उनके कस्टमर केयर जो अधिकारी थे उनके साथ बात करने के बाद में उन्होंने क्या कहा, इस पर उत्तर आप देखिए।
ब्राउज़र से वीडियोस अपलोड नहीं हो रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए मैं ना दोबारा से बार रिफ्रेश कर देती हूँ कि मैंने मेरा क्या क्या डिस्कशन था कि अगर आप यूट्यूब से डायरेक्टली वीडियोस अपलोड करना चाह रहे हैं, बिल्कुल हो रहे हैं, कोई इशू नहीं आ रहा है, राइट।
हम्म हाँ हाँ।
पर अगर आप ब्राउजर से अपलोड करना चाह रहे हैं तो वहाँ पर एरर आ रहा है और सेम वही रह रहा है इवन की।
बराबर।
बिल्कुल मैंने ये तक भी, मुझे ना देखिए प्रतीक जी आपका केस बिल्कुल अच्छे से याद है, मुझे पूरी कॉन्वर्सेशन याद है।
हम्म।
आपने मुझे ये भी बताया था आप सर्विस सेंटर गए थे, शोरूम गए थे इनफैक्ट, राइट। वहाँ पर आपने तीन चार मॉडल्स के साथ सेम चीज ट्राई करके देखी, सेम पे इशू आ रहा था, बल्कि मैक पे नहीं आ रहा था, राइट।
हम्म। बराबर बराबर।
बिल्कुल बिल्कुल, ये मैंने सारा शेयर किया। प्रतीक जी देखिए होता क्या है ना, हमारे पास अ, हम बिल्कुल हम हमारे पास क्या है ना कि जैसे level one adviser, level two, फिर हम इंजीनियरिंग टीम को एस्केलेट करते हैं, पर वो हम तो करते हैं अगर किसी फीचर में इशू आ रहा हो।
हम्म हम्म।
पर अगर कोई फीचर मिसिंग है तो प्रतीक जी मैं बहुत बहुत माफी चाहूंगी, मैं इसको यहाँ से एस्केलेट भी नहीं कर पाऊंगी
ओके। मेरा इतना ही कहना था मेरा इतना ही कहना था मैडम कि अगर मैकबुक पर सपोर्ट करवा सकते हैं तो इस पर iPhone या आईपैड में क्या प्रॉब्लम है, मुझे बस इतना ही पूछना था, उसमें क्या प्रॉब्लम है?
इसको एप्पल फिर भी। हाँ जी देखिए प्रतीक जी, मैं ना अ, बिल्कुल भी कोई झूठे दिलासे नहीं दूंगी आपको। इसको मैं यहाँ से तो एस्केलेट नहीं कर पाऊंगी, पर मैं आपको ना एक सजेशन दे सकती हूँ कि आप इसका फीडबैक डाल सकते हैं एप्पल के फीडबैक पोर्टल पे।
तो कहने का तात्पर्य यह है कि ये फ़ोन हमें बस टॉर्चर करता है। एक तो इनको इतने सारे पैसे दो, इतने सारे पैसे देने के बाद में भी कुछ यूज़र फ्रेंडली Experience हमें मिलता नहीं है। ऊपर से इनकी मोनोपोली, इतने पचासों प्रकार के अलग अलग केबल्स खरीदो, lightning to USB, lightning to 3.5 mm, और फिर एडाप्टर अलग से खरीदो, चार्जर भी वो साथ में आता नहीं है आज, वो तो किसी के भी साथ में आजकल आता नहीं है, पर्यावरण बचाना है उन्हें। तो ये अलग अलग प्रकार की केबल्स खरीदो, अलग अलग प्रकार की ये एडाप्टर अलग से खरीदो, इनके स्क्रीन गार्ड और इनके ये बैक कवर भी भाई, तो उनके तो दुनिया भर के अलग से ही रेट है। और लोग कहते हैं कि भाई लैग नहीं करता, बहुत आसानी से इधर उधर जैसे ये खोल दिया, ये खोल दिया, ये खोल दिया, हाँ एकदम लैग नहीं करता है। जैसे ये ऐप खोल दिया, ये ये कर दिया, ये ये कर खोल दिया, ये कर दिया, मतलब एकदम यूज लैग नहीं करता है। तो ठीक है ना भाई, मतलब डेढ़ लाख का फ़ोन, डेढ़ लाख, लाख डेढ़ लाख रुपए खर्च करने के बाद आप क्या चाहते हैं, लैग करे फ़ोन? वो उपकार तो नहीं कर रहे ना हम पर, वो फ़ोन लैग नहीं कर रहा है तो मतलब डेढ़ वो लाख डेढ़ लाख रुपए हमसे ले रहे हैं तो उतना तो उन्हें देना ही होगा ना। तो ये भी कोई पॉजिटिव पॉइंट मैं नहीं कहूँगा कि भाई लैग नहीं कर रहा है फ़ोन, मैं थोड़ा बहुत एक आध सेकंड का लैग मैं सहन कर लूँगा, पर ये टॉर्चर मैं झेलना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है। जहाँ पर मैं मैंने कहा ना कि मैं जो हमारे जिन्होंने मुझे प्रोग्रामिंग सिखाई थी उन्होंने कहा था कि 10 क्लिक की जगह 5 क्लिक में काम होना चाहिए, पर ये ऐसा काम है जहाँ पर एक क्लिक हमें करना होता है या एक जगह पर टच करके काम हो सकता है ना, उसकी जगह पर ये 50 टच करवाएगा, 50 जगह पर हमें बंदरों की तरह इधर उधर उछल कूद मचानी पड़ती है। अब मैंने जो नेविगेशन का बैक जाने का प्रॉब्लम बताया ना, वो देखिए कैसे है।
अब दोस्तों जैसे मैंने ये कमेंट ओपन किया है, अब मुझे बताइए यहाँ से मैं बैक कैसे जाऊँ। यहाँ से मैं राइट स्वाइप करके भी बैक नहीं जा पा रहा हूँ, नीचे करके भी ये रिफ्रेश हो रहा है खाली। बैक कैसे जाऊँ मैं, इधर से, इधर से, ये ये ऐसे भी बैक नहीं जा रहा, ऐसे भी बैक नहीं जा रहा, इधर से भी ना, ये देखिए धीरे से मैं करूँ या ना, ये कीबोर्ड ओपन हो गया, यहाँ से करूँ, यहाँ से करूँ, नहीं जा रहा बैक। मुझे बताइए मैं कैसे बैक जाऊँ यहाँ से।
अब दोस्तों जैसे मैंने अभी ये यूट्यूब ओपन किया, ठीक है, अब यहाँ पर जैसे ये अरुण गोविल जी की पोस्ट है, अब मैं यहाँ पर ये कमेंट्स में गया, अब मुझे बैक आना है, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, अब मैं बैक कैसे आऊँ मुझे बताइए, ये क्या है। राइट स्वाइप करने से कहते हैं बैक आता है, कहाँ बैक आ रहा है, फिर मुझे ध्यान से धीरे से बड़ा इससे ऐसा पुचकारते हुए बैक करना पड़ता है। हाँ, अब यहाँ से मुझे ऐसे बैक आना है, बताइए मुझे कैसे बैक जाऊँ मैं, बताइए मैं कैसे बैक जाऊँ। क्लिक हो जाता है कहीं पर, ध्यान से ऐसे बड़ा प्रेम से इसे प्यार प्यार से बैक आना पड़ता है, ऐसे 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 बड़ा पुचकारते हुए इसे बैक लेकर के आओ। आ, मतलब इतने सारे, अब जैसे
ये इस, इसमें जाते हैं, क्या है, ऐड है, इसको पॉज कर दिया, कमेंट्स में जाते हैं। अब यहाँ मैं कमेंट्स में हूँ, जैसे कोई रिप्लाई हो, अब ये रिप्लाई मैंने ऑन कर दिया, जैसे इसको मैं बैक जाना है मुझे, देखिए मैं कहाँ बैक जाऊँ, कहाँ बैक जाऊँ, मैं कहाँ बैक जाऊँ, नहीं, तो ऐसे ध्यान से इसको खींचो ऐसे, मतलब इसको ऐसा पुचकारते हुए यूज़ करते रहो। हाँ, अब दोस्त सोचिए, मुझे अभी मेरे चैनल, मेरे कम्युनिटी पोस्ट, जैसे मेरे अपने चैनल पर ओपन करना है, ये मैंने अपने चैनल के नाम पर क्लिक किया। अब मैंने सोचा मुझे नहीं जाना है, मुझे बैक जाना है, कहाँ से बैक जाऊँ, ऐसे, अरे ये क्या ओपन हो गया, अरे ये क्या हो गया, दोबारा से क्लिक करता हूँ, ये मैंने अपने चैनल के नाम पर क्लिक किया। अब मुझे कुछ ओपन नहीं करना, मुझे बस सिंपली बैक जाना है। बताइए मैं कहाँ से बैक जाऊँ, ऐसे राइट स्वाइप करने से, राइट स्वाइप करने से कहाँ बैक जा रहा है मुझे बताइए, कहाँ बैक जा रहा है, ये नहीं जा रहा बैक। आपको फिर क्या करना पड़ेगा, ऐसे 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 उंगली ऐसे, अरे ओ हाँ, अब ये हाँ बंद हो गया। तो कोई सेंस है इस बात का? अब जैसे सर्च बॉक्स पर मैंने क्लिक किया, ये सर्च बॉक्स पर, अब मैं ये ओपन हो गया, ठीक है, कीबोर्ड ओपन हो गया, ये ओपन हो गया। अब मुझे नहीं सर्च करना है कुछ, मुझे बैक जाना है, बस सिंपली मुझे बैक जाना है। मुझे बताइए कैसे बैक जाऊं, ये कीबोर्ड कैसे नीचे लूं मैं, नहीं नहीं मुझे कीबोर्ड नीचे लेना है, नहीं चलिए मुझे बैक जाना है, कैसे बैक जाऊं मैं, ऐसे, ये तो सर्च हो गया। ये, ये भाई मतलब कोई सेंस है आप इस बात का मुझे बताइए। चलिए यहाँ पर ये छोड़ दीजिए, ये जाते हैं अब मेरे चैनल पर जाएंगे और उसके बाद में कम्युनिटी टैब में जाते हैं। मैं कोई कम्युनिटी पोस्ट डालना है मुझे, अब ये कम्युनिटी पोस्ट डालने के लिए मैं यहाँ पर आ गया। मुझे सोचिए मुझे नहीं डालना है कम्युनिटी पोस्ट, मुझे ये कम्युनिटी पोस्ट अभी नहीं डालना है, मुझे बैक जाना है, कैसे जाऊँ मैं बैक बताइए मुझे, ये मैं बैक कैसे जाऊँ मुझे बताइए। यहाँ पर फिर ऐसे ऐसे ओ, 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 ऐसे, ऐसे क्लिक करना पड़ेगा ये। अब मान लीजिए चलो कोई कहेगा छोटा फोन होता तो आसान, भाई कोई सेंस है, लेकिन यहाँ जाकर बैक जाने का, सिंपल यहाँ बैक जाने में क्या प्रॉब्लम है? राइट स्वैप से कहते हैं राइट, कहाँ कौन सा कौन सा right swipe, Amazon Prime Video के मैं चैनल पर जा रहा हूँ, जैसे हाँ ये चैनल पर मैं गया, हम्म, अब ये मुझे राइट स्वाइप कहाँ, अभी मुझे यहाँ से वापस जाना है, मुझे बताइए कैसे वापस जाऊँ। अभी मैं कर रहा हूँ राइट स्वाइप, मुझे बताइए मैं कैसे वापस जाऊँ, नहीं जाएगा वापस। फिर क्या करना होगा आपको, ऐसे पुचकारते हुए ऐसे धीरे से इसके लिए करके आओ, हाँ हाँ, पुचकारते हुए इसको काम यूज़ करना होता है, हे भगवान। अब जैसे मैं सब्सक्रिप्शंस में आ गया, ठीक है, अब मुझे वापस जाना है, जाएगा ये वापस जाएगा, ये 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 बैक जाएगा यहाँ से, नहीं जाएगा। फिर मुझे क्या करना होगा, यहाँ से ऐसे मुझे होम, होम पर क्लिक करना होगा। यही सेम बात क्रिएटर स्टूडियो की भी है, क्रिएटर स्टूडियो में भी इसी प्रकार से, ये मतलब जितने भी आप, आप ऐप्स यूज कर रहे हैं उसमें यही प्रॉब्लम आएगा। जैसे मैं अभी किने मास्टर यूज कर रहा हूँ, मैंने कोई नया प्रोजेक्ट ओपन किया, अ, मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ, ठीक है, अभी सोचिए मैंने ये, ये आ, कैमरा ओपन कर दिया, अब यहाँ से मैं बैक कैसे जाऊँ? फिर पूरे स्क्रीन पर ऐसे फुदकते रहिए, फुदकते रहिए, फुदकते रहिए, बैक कहाँ है, बैक कहाँ है, फिर दिखेगा यहाँ कैंसिल, फिर यहाँ से कैंसिल करना है। यही सेम बात आप कुछ माइक का ऑप्शन यूज़ कर लीजिए या कुछ ऐसा ओपन कर लीजिए, हर जगह पर आपको यही प्रॉब्लम। मतलब आपको कोई भी, आप 50 प्रकार के ऐप यूज़ कर रहे हैं, उन 50 प्रकार के ऐप्स में आप सैकड़ों पेजेस पर जाएंगे, जैसे कि यहाँ ये एक पेज है, ये एक है, ये है कि ये एक है, इसमें भी आप, आप पूरा मेनू ओपन होता है। तो आप जितने एक 50 ऐप में आप सैकड़ों पेजेस पर जाएंगे तो हर जगह पर आपको बैक अलग-अलग तरीके से जाना है, हर जगह पर आपको यही माथा पच्ची करनी है, यही झंझट आपको करते रहना है। अब आप मुझे बताइए इसमें क्या यूज़र फ्रेंडली है?
ये टॉर्चर करना नहीं है तो क्या है? ये भयानक तरीके का टॉर्चर है भाई। हम फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, हमें अपने समय का सदुपयोग करना है या समय बर्बाद करना है? मतलब भाई कोई बिल्कुल वेला आदमी हो ना, जिसके पास बहुत समय है और इतने सारे पैसे की खर्च करने के बारे में सूझ ही नहीं रहा कुछ, तब उस आदमी को ये चीज़ लेनी चाहिए। मतलब कोई काम ही नहीं है आपके पास में और आपको स्क्रीन पर ऐसे फुदक फुदक कर इधर उधर फुदकते रहना है, कहीं पर ढंग से बैक जाने का तक आप ढंग से 50 जगह पर सोचना पड़ता है हमें। तो भाई आप बिल्कुल वेले हो तभी ये चीज़ आप खरीद सकते हैं। मतलब एप्पल का ऐसा है ना, कुछ ऐसे फंक्शंस वो कैसी ऐसी कुछ सुविधाएं वो हमें देता है जिनका शायद ही हम कभी महीने भर में भी यूज़ करेंगे, पर जो रेगुलर रोज़ जो चीज़ हम यूज़ करते हैं, दिन में हज़ार बार जो चीज़ हमें आवश्यक होती है, बैक जाना, एक बैक बटन जो होता है ना, दिन भर में हम सैकड़ों बार, शायद हज़ार बार उसको हम क्लिक करते हैं। सैकड़ों ऐप्स में हम जाते हैं, पचासों ऐप्स में हम जाते हैं, उन पचासों ऐप्स में सैकड़ों अलग-अलग पेजेस होते हैं, उन, उन सैकड़ों अलग-अलग पेजेस से हम बैक आना होता है हमें, भाई बैक आना होता है। एक सिंपल सा रिमोट कंट्रोल भी होता है ना, उन्हें भी इतनी अकल होती है रिमोट कंट्रोल बनाने वालों को कि उस पर भी वो बैक बटन देते हैं। हालांकि उसमें इतनी आवश्यकता नहीं होती, पर फिर भी वहाँ बैक बटन होता है भाई, रिमोट कंट्रोल में भी इतने से। और अमेजोन की फायर टीवी स्टिक आती है ना इतनी सी, उसमें भी बैक बटन होता है, उनको भी इतनी समझ आती है। तो ये जो चीज़ हम दिन भर में हज़ार बार यूज़ करते हैं, वहाँ ये टॉर्चर करेगा हमें, हाँ, वो, वो सुविधा हमें नहीं देगा। सु-, सुविधा दूसरी क्या देगा कि भाई आप अपना ये कुछ है ना, ये, ये इसमें कुछ इतनी फे-, इ-, इ-, ऐसी सेटिंग कर पाएंगे, वैसी सेटिंग कर पाएंगे, ये फेस आईडी और वो, भाई इसका जो चीज़ हम महीने भर में भी यूज़ नहीं करने वाले एक आध बार, या जिसके बगैर हमारा काम चल सकता है, वो आप फंक्शंस देकर कौन सा उपकार कर रहे हैं। मतलब जैसे देख अभी, अ, इनका ये क्या, ये उन्होंने फोकस करना है या, अ, डू नॉट डिस्टर्ब, स्लीप और, अ, फोकस और वर्क में है, इसमें से कोई आप सेटिंग यूज़ कर लीजिए, वर्क में है तो इसको वर्क सिलेक्ट कर लीजिए, उसके अनुसार फिर आप कुछ सेटअप कर सकते हैं। मतलब क्या है ये, क्या है इस, इससे आपको लगता है कि यूज़र फ्रेंडली हो गया आपका फ़ोन।
इसको कितने लोग कितनी बार यूज़ कर, मैंने तो आज तक कभी यूज़ नहीं किया भाई इसे। और ये क्या डू नॉट डिस्टर्ब का ये बटन उन्होंने अलग से दिया हुआ है, ठीक है ना, मैं ऊपर से डू नॉट डिस्टर्ब ऑन कर लूँगा, Android में था, यहाँ बटन देकर, मतलब ऐसे कुछ फंक्शंस ये देता है जिनका शायद ही हम कभी यूज़ करें या यूज़ नहीं करें तो भी हमारा काम चल जाए। पर जो चीज़ आप यूज़ करते हैं ना, हज़ार बार जो चीज़ यूज़ करते हैं, वहाँ ये आपको टॉर्चर करेगा। ये है iPhone का Review. और आ, क्या इन इनका ब्राइटनेस का भी अलग ही इनका चलता है अपना। आप यहाँ पर ब्राइटनेस ये सेट करेंगे ना, ये ये ब्राइटनेस आप सेट करिए यहाँ पर, ये आप ठीक है आपने कर दिया, पर अगर इसको लगा ना कि भाई थोड़ा गर्मी बढ़ गई है, आप धूप में जाकर दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं है, केवल दो मिनट भी मैंने बहुत बोल दिया, एक डेढ़ मिनट धूप में जाकर खड़े हो जाइए ऐसा फ़ोन लेकर, ब्राइटनेस धड़ाम से नीचे आ जाएगी, अपने आप पूरा ब्राइटनेस डाउन कर देता है। धूप में तो आप इसे यूज़ ही नहीं कर सकते, पता नहीं ये तुरंत कहता है कि भाई हीट हो गया, बढ़ गई या क्या, उस क्या सेटिंग है इसकी पता नहीं। फिर आप कितना भी इसको ब्राइटनेस को ऊपर करिए, बढ़ाइए, नहीं आएगी ब्राइटनेस। और उनका ये जो नोटिफिकेशन बार है ना, इधर से ये इस साइड नोटिफिकेशन बार आएगा और इस साइड इनका ये जो भी है सेटअप, जो भी Android, जो उनके फंक्शंस वगैरह दिए हुए हैं यहाँ पर, इसका भी कभी-कभी Facebook पर वीडियो देख रहे होते हैं तो ये अगर आप ऐसा नोटिफिकेशन बार नीचे कर दो तो वीडियो पॉज हो जाता है, कभी कभी नहीं होता है, यूट्यूब Facebook पर होता है, यूट्यूब पर नहीं होता है, और इन मतलब पता नहीं। अब भाई सीधे से मैं बस ये एक नोटिफिकेशन बार नीचे कर रहा हूँ भाई, इससे वीडियो पॉज होने का क्या मतलब है। और वो जो नोटिफिकेशन आता है ना कि ten percent battery remaining, twenty percent battery remaining, उससे जो कुछ प्रोसेसिंग वगैरह चल रही होती है स्क्रीन पर, वो रुक जाती है। मैं काइन मास्टर में अपना वीडियो एक्सपोर्ट कर रहा होता हूँ ना, उस समय अगर कभी मान लीजिए 10 मिनट मुझे अभी 4K में वीडियो एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, मुझे 5 मिनट लगने वाले एक्सपोर्ट होने में या 7 मिनट लगने वाले हैं, आधे आधा एक्सपोर्ट होने तक आ जाता है, हाँ, सत तीस चालीस परसेंट एक्सपोर्ट हो गया, पाँच तीन चार मिनट हो गए, और अचानक से बीच में आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट बैटरी रिमेनिंग, उस पर ओके करोगे तो कैंसिल प्रोसेसिंग। भाई आप एक केवल ऊपर नोटिफिकेशन ला रहे हैं, बैकग्राउंड की प्रोसेसिंग कैसे रुक जाती है इससे? ये नोटिफिकेशन बार का भी इनका अलग ही है क्या, ये भी इतना इरिटेट करता है ये नोटिफिकेशन बार भी इनका, इधर से खींचो उधर से खींचो। वीडियो देखते हुए अगर मुझे सिंपल से टाइम देखना है ना तो वो भी ढंग से नहीं देख पाता हूँ मैं, मुझे सिंपल सा टाइम नोटिफिकेशन बार खींचना खींचना भी इसमें इतना मुश्किल है, नोटिफिकेशन बार खींचना एक हाथ से तो आप इसे यूज़ कर ही नहीं पाएंगे। मैं जितना फ्रस्ट्रेशन लिखा हूँ इसके लिए उतना कम है, मुझे बस इससे छुटकारा <laughs> चाहिए भाई, मैं जल्द से जल्द इससे पीछा छुड़ाने वाला हूँ अपना। बाकी बैटरी की अगर हम बात करें तो बैटरी अच्छी है, अब इतना भारी भरकम फ़ोन है तो वो तो अच्छी होगी बैटरी, मतलब डेढ़ दिन तक आराम से चल जाती है। अगर कुछ बहुत ही ज़्यादा हेवी काम अगर कर लिया, जैसे कि एक दिन में ही तीन चार वीडियोज़ शूट कर लिए, उनको एडिट भी कर दिया, एक्सपोर्ट भी कर दिया, दूसरे भी कुछ आप काम कर रहे हैं, तब हो सकता है कि रात को जाकर थोड़ा सा बैटरी ख़त्म होने को आ जाए। बाकी अगर नॉर्मल यूज़ आप कर रहे हैं तो डेढ़ दिन या उससे भी ज़्यादा आराम से बैटरी चल जाती है।
उसके बाद सबसे जो महत्वपूर्ण जिसको लेकर इसको प्रमोट किया था, कैमरा। ना, मुझे पर्सनली फ्रंट कैमरा तो इसका बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। मेरा वन प्लस सिक्स, आप अभी भी हमारे पुराने वीडियोस देख लीजिए, उसके फ्रंट कैमरा की क्वालिटी देखिए आप कितनी बढ़िया है। इसका फ्रंट कैमरा की क्वालिटी मुझे पर्सनली बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। बैक कैमरा अच्छा ही है, अब इतने लाख डेढ़ लाख रुपए ले रहे हैं तो कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है, ठीक ही है, अच्छा है बैक कैमरा। पर कैमरे के लिए इसको ले रहे हैं के बारे में तो सोचना भी मतलब मतलब कितने लोग हैं आप मुझे बताइए जो इसे लेकर कोई फिल्म शूट करने वाले होंगे, कोई मूवी शूट करने वाले होंगे। और वैसे भी 12 मेगापिक्सल का कैमरा है तो अगर आप जूम करते हैं तो ब्लर हो जाता है पिक्चर क्वालिटी, कुछ खास ऐसी क्वालिटी मिलती भी नहीं है। एक बात जो मुझे इस फिल्म की फ़ोन की बस अच्छी लगी वो ये है कि कोई अगर चोर उचक्का हम पर हमला कर देता है तो इतना भारी भरकम ही है कि हम उसके सर पर अगर ये दे मारे ना तो दो चार दिन तक उठेगा नहीं। <laughs> तो ये, ये एक मुझे बस इसकी अच्छी बात लगी। बाकी तो भाई मैं तो किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हो तो इस पर शिफ्ट हो जाओ। भाई दस बार सोच लेना ऐसा करने से पहले। मैंने तो अपना personal Experience बता दिया, बाकी आपके ऊपर है, आप देखिए थोड़ा सा खुद एक दो चार दिन यूज़ करके देख लीजिए, उसके बाद ही आप कुछ निर्णय लेना। तो दोस्तों ये था मेरा ओवरऑल Experience 5 महीने का। बाकी आपने अगर iPhone गलती से यूज़ किया हुआ है या जो भी है, आपका Experience कैसा है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।